नमस्कार, आप देख रहे हैं EasyShiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान और आज हम बात करने वाले हैं NPAT के बारे में। NPAT बारहवीं के बाद कार्यक्रमों के लिए राष्ट्रीय परीक्षा है। ये एक कॉलेज स्तर की प्रवेश परीक्षा है और इसका नेतृत्व Narsee Monjee Institute of Management Studies करवाता है। इसके द्वारा लगातार मुंबई में विभिन्न यूजी और समन्वित पीजी पाठ्यक्रमों में शिरपुर और बेंगलुरु परिसरों के घटक स्कूलों द्वारा पुष्टि प्राप्त करने के लिए किया जाता है। NPAT प्रबंधन, प्रौद्योगिकी, विज्ञान, फार्मेसी, वास्तुकला, वाणिज्य, अर्थशास्त्र जैसे विभिन्न नियंत्रणों में पाठ्यक्रम और कार्यक्रम प्रदान करता है। NMIMS विश्वविद्यालय में नौ विशिष्ट स्कूल हैं और इसके चार परिसर मुंबई, बेंगलुरु, सिरपुर और हैदराबाद में हैं। चुने गए छात्रों को इनमें से दिए गए परिसरों में कोई भी आवंटित किया जा सकता है। चलिए अब जानते हैं NPAT के Admit Card के बारे में। आपको इसका Admit Card इसकी Official Website से Download करना होगा, जिसके चरण कुछ इस प्रकार हैं। सबसे पहले NMIMS NPAT की आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन करें। उसके बाद वेबसाइट पर मौजूद NPAT Admit Card के लिंक पर क्लिक करें। अब उम्मीदवारों को एक पृष्ठ पर भेज दिया जाएगा, जहां उन्हें अपना UG ID, password और अन्य विवरण दर्ज करने के लिए कहा जाएगा। विवरण जमा करें और प्रवेश पत्र कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई देगा। उम्मीदवार अब Admit Card Download कर सकता है और उसका प्रिंट आउट भी अपने पास लेकर रख सकता है, जो कि उसे फ्यूचर में काम आएगा। NMIMS NPAT के Admit Card में कुछ आवश्यक विवरण हैं। प्रतियोगियों को ये सुनिश्चित करना चाहिए कि प्रवेश पत्र में प्रत्येक जानकारी सही होनी चाहिए, जैसे कि आवेदन पत्र में उम्मीदवार द्वारा भरा गया है। NMIMS NPAT Admit Card में मौजूद विवरण कुछ इस प्रकार होंगे। सबसे पहले उम्मीदवार का नाम, उसके बाद उम्मीदवार की जन्म की तारीख, उम्मीदवार के हस्ताक्षर, फोटोग्राफ, उसके बाद आएगा श्रेणी, उसके बाद रोल नंबर, परीक्षा केंद्र का पता, परीक्षा की तिथि, कोर्स का नाम, परीक्षा का समय, उम्मीदवारों के लिए निर्देश और आगे। चलिए अब जानते हैं NPAT की एग्जाम हाइलाइट्स के बारे में। एग्जाम का नेम है NMIMS NPAT। इसकी फुल फॉर्म है Narsee Monjee Institute of Management Studies. Exam का टाइप है यूजी लेवल, यानी कि अंडर ग्रेजुएट लेवल। एग्जाम का लेवल है स्टेट लेवल। कोर्सेज ऑफर्ड हैं management, engineering, pharmacy and other courses. Conducting body है श्री विले पार्ले के Velani Mandal Narsee Monjee Institute of Management Studies. Application का मोड है ऑनलाइन। एग्जाम का मोड है ऑनलाइन। एग्जाम की डेट बदलती रहती है। एग्जाम की ड्यूरेशन है 120 मिनट, जो कि है पेपर वन के लिए। दूसरे पेपर के लिए एग्जाम की ड्यूरेशन है 90 मिनट। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फरवरी की फर्स्ट वीक में जारी किया जाएगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट मई के महीने में होती है।
हेल्पलाइन नंबर है एक आठ शून्य शून्य दो छः छः नौ चार एक शून्य। ईमेल आईडी है N P A T dot admission at the rate N M I M S dot edu. चलिए अब जानते हैं एनपीएटी के पात्रता मानदंड के बारे में। एनपीएटी परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की कक्षा बारहवीं या समकक्ष मूल्यांकन की तुलना में अधिक संभावना है। उम्मीदवार आईबी प्रमाण पत्र तभी प्रस्तुत कर सकते हैं जब ये किसी कथित बोर्ड द्वारा प्रदान किया गया हो। आईबी घोषणा धारक परीक्षण के लिए योग्य नहीं है। ओपन या डिस्टेंट लर्निंग से बारहवीं या समान मूल्यांकन पूरा करने वाले आवेदक भी इस परीक्षा के लिए आवेदन करने के योग्य हैं। स्थिति के लिए स्कूल को राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान द्वारा माना जाना चाहिए। उम्मीदवार ने शायद 10+2 या तुलनीय मूल्यांकन में कुल 60% अंक हासिल किया हो। 25 वर्ष की आयु से अधिक के प्रतियोगी परीक्षा के लिए आवेदन करने के योग्य नहीं हैं। हम आशा करते हैं कि आपको एनपीएटी के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल EasyShiksha को। धन्यवाद।